Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go.
आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स मेरे पास है सैमसंग का गैलेक्सी A14। अगर फ्रेंड्स आपके पास ये वाला डिवाइस है तो आज की इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि इस फोन के मैं आपको बताने वाला हूँ टॉप 10 ऐसे अमेजिंग हिडन फीचरों के बारे में जो कि काफी ज्यादा यूजफुल है। तो चलिए फ्रेंड्स बिना टाइम वेस्ट करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आप एक ही स्क्रीन पे सेम टाइम में दो एप्लीकेशन को यूज कर सकते हो। अब जैसे कि आप यूट्यूब के साथ किसी और एप्लीकेशन को अभी यूज करना चाहते हो तो यहाँ से क्लोज कीजिए इसको, इस तरह से ओपन कराने के बाद रिसेंट बटन को प्रेस करके उस आइकन पर क्लिक कीजिए ऊपरी साइड। इस पर क्लिक करने के बाद आपको देखने को मिलेगा open in split screen view, इस पर क्लिक कर देना है। अब आपकी ऊपरी साइड यूट्यूब चला जाएगा, नीचे की ओर किस ऐप्स को आप यूज करना चाहते हो उसको ओपन करा सकते हो बहुत आसानी से। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप एक ही एप्लीकेशन को यहाँ पे नहीं दो दो एप्लीकेशन को सेम टाइम में यूज कर पाओगे। ऊपर वाले को नीचे, नीचे वाले को ऊपर भी कर सकते हो, जिसके लिए इस आइकन पर क्लिक कीजिए तो यहाँ से स्विच कर पाओगे। या फिर किसी एक एप्लीकेशन को ज़्यादा एरिया में यूज करना है तो यहाँ क्लिक करके एक एप्लीकेशन को ज़्यादा एरिया में भी कुछ इस तरह से यूज कर सकते हो, क्लोज कर सकते हो यहाँ से डायरेक्टली। तो ये फीचर आपको काफी एडवांस इस फोन में देखने को मिल जाता है। इस फोन का जो कंट्रोल पैनल है आप उसको कुछ इस तरह से फिंगरप्रिंट से एक्सेस कर सकते हो, मतलब फिंगरप्रिंट से कुछ इस तरह से ओपन करा सकते हो और फिंगरप्रिंट से इसको ऊपर करा सकते हो। तो कितना ज्यादा यूजफुल फीचर ये होने वाला है, चलिए जानते हैं आप इसको कैसे ऑन कर सकते हो। इसके लिए फ्रेंड्स फोन की setting में चले जाइए, यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके आपको आना है नीचे की ओर। जब नीचे की साइड आएंगे आपको देखने को मिलेगा एडवांस फीचर, इस पर क्लिक कीजिए। देखने को मिलेगा मोशन एंड जेस्चर, इस पर क्लिक करना है। यहाँ देखने को मिलेगा फिंगर सेंसर जेस्चर, इस पर क्लिक करके ये फीचर को ऑन करने पर आप अपने फिंगरप्रिंट से इस तरह से कंट्रोल पैनल को ओपन करा सकते हो। इस फोन की स्क्रीन ऑफ होने पर आप जैसे अपने फोन को उठाएंगे वैसे ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगी। इस फीचर को भी आप इस फोन के अंदर ऑन कर सकते हो। जैसे कि आपका फोन इस तरह से टेबल पे रखा हुआ है, टेबल पे रखे हुए फोन को जैसे आप उठाएंगे कुछ इस तरह से ऑटोमेटिकली स्क्रीन ऑन हो जाती है। इस फीचर को भी फ्रेंड्स आप ऑन कर लीजिए तो आपका ये फीचर कुछ इसी तरीके से काम आएगा। इस फीचर को चालू करने के लिए फोन की setting में जाइए, स्क्रॉल डाउन करने पे आपको फिर से ही एडवांस फीचर पर क्लिक करना होगा, जिसके बाद मोशन एंड जेस्चर पर क्लिक करना है। यहाँ आपको देखने को मिलेगा लिफ्ट टू बैक, इस फीचर को ऑन करके आप इस फीचर का इस तरह से यूज कर सकते हैं। इस फोन की स्क्रीन को आप डबल टैप करके इस तरह से ऑफ करा सकते हैं और डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन करा सकते हैं। इन फीचरों को ऑन करने के लिए फ्रेंड्स आपको फिर से ही आपकी फोन की setting में जाना है, एडवांस फीचर पर फिर से क्लिक करना होगा। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको जेस्चर एंड मोशन पर क्लिक करना है। यहाँ से इन दोनों फीचर को ऑन करा के आप इस तरह से इस फीचर का यूज कर सकते हैं। नीचे की ओर आपको एक ऑप्शन और मिल जाता है जो कि रहेगा keep screen on when viewing. अगर ये वाला फीचर आपको ऑन रहेगा तो आपका होना क्या वाला है, जैसे कि आप यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हैं, वीडियो से जैसे आप निगाह को हटाएंगे वैसे ही ऑटोमेटिकली वीडियो आपकी पुश हो जाएगी। आपको वीडियो प्लेयर में आप वीडियो देखेंगे तो इस तरह से आपकी वीडियो वहां भी पुश हो जाती है। तो ये काफी ज्यादा यूजफुल आपके आने वाला है। अगर आप इस फीचर का यूज करते हैं तो यहाँ से इस फीचर को ऑन करा के यूज कर पाएंगे। इसके बाद आपको देखने को मिलेगा pickup phone to call. अगर इस फीचर को आप ऑन कर देते हैं तो आपके किसी नंबर से मान लीजिए बात हुई, इस नंबर से बात हुई, इसको आप जैसे देखेंगे सामने से वैसे ही आपके जैसे कान से आप हटाएं और इसकी डिटेल्स देखना चाहते हैं तो कुछ इस तरह से आपके सामने डिटेल्स इस तरह से आपको देखने को मिल जाएंगी। तो इस फीचर को भी आप यहाँ से ऑन करा के जान सकते हैं बहुत आसानी से। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपकी जो कॉल बैकग्राउंड रहती है आप उसको बदल सकते हो। तो आपको बताते हैं कैसे आप बदल सकते हैं। इसके लिए आपको फोन का जो डायलर है वो ओपन करके जाना होगा setting में। setting में चले जाइए, यहाँ देखने को मिल जाता है कॉल बैकग्राउंड, इस पर क्लिक करने के बाद बैकग्राउंड पर क्लिक कीजिए, चार वीडियोस आपके सामने यहाँ देखने को मिलेंगी। इनमें से आप कॉल बैकग्राउंड के लिए लगा सकते हो। इसके अलावा अगर आपकी कोई गैलरी में वीडियोस है तो आप उसको भी कॉल बैकग्राउंड के लिए सेट कर सकते हो, जिसके लिए आपको प्लस के आइकन पर जाने के बाद देखने को मिलेगा सेलेक्ट गैलरी। इस पर सेलेक्ट करने के बाद उस आप फोटो को लगा सकते हैं, उस वीडियो को लगा सकते हैं जिसको आप बैकग्राउंड के लिए सेट करना चाहते हो। तो यहाँ पर क्लिक करके जिसमें से चाहें फोटो या वीडियो को आप लगा पाओगे। इसके अलावा एक कॉन्टैक्ट के लिए भी केवल एक बैकग्राउंड बदल सकते हैं, तो ये भी फीचर अमेजिंग इस फोन के अंदर अपडेट में मिल गया है। तो इसको आप करने के लिए आपको जाना होगा अपने फोन की कॉन्टैक्ट लिस्ट में और वहाँ जाने के बाद कुछ इस तरह से क्लिक कीजिए। अब मान लीजिए ये वाला नंबर है, इसकी मैं कॉल बैकग्राउंड बदलना चाहता हूँ तो आई बटन पर पहले क्लिक करना होगा। इसके बाद एडिट पर क्लिक कीजिए, कुछ इस तरह से ऑप्शन खोलेंगे, आपको मोड पर क्लिक करना है। व्यू मोड पर क्लिक करने के बाद स्क्रॉल करने पे आपको देखने को मिलेगा कॉल बैकग्राउंड। इस पर क्लिक करके आप अलाउ कीजिए, तो यहाँ से भी आप डायरेक्टली कॉल बैकग्राउंड बदल सकते हैं। किसी एक नंबर की चाहें या फिर मर्जी चाहें उस नंबर की कॉल बैकग्राउंड बदल सकते हैं, केवल एक रिंगटोन लगा सकते हैं एक ही बैकग्राउंड के लिए, मतलब एक कॉन्टैक्ट के लिए। ये सब ऑप्शन आपके सामने है, इनमें से कुछ भी आप एडिट कर पाओगे बहुत आसानी से। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको पॉपअप व्यू का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो उसके लिए आपको यहाँ बटन पर क्लिक करना है। जो भी बटन यहाँ पे आपको देखने को मिले, ऐप्स देखने को मिल रहे हैं, उन पर इस तरह से क्लिक करना होगा। यहाँ देखने को मिलेगा ओपन इन पॉपअप व्यू, इस पर क्लिक करके आप इसको इस तरह से ओपन करा सकते हैं। इसका रिसाइज कर सकते हैं, इसको आप स्मॉल भी कर सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करा के इस तरह से क्लोज कर सकते हैं। तो ये सभी फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इनको आप कितना ज़्यादा यहाँ पे देखने सकते हैं, इनहांस एंड लार्ज वगैरह, स्मॉल वगैरह कर सकते हैं। ये सब फीचर हैं अवेलेबल। इसके अलावा इस पर क्लिक करा के आप इसको इस तरह से क्लिक करके ओपन जो आपका स्प्लिट स्क्रीन रहता है उसमें भी आप इसको ला सकते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको वन हैंडेड मोड का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। उसको ऑन करने के लिए फोन की setting में चले जाइए, जिसके बाद आपको एडवांस फीचर पर क्लिक करना है। यहाँ देखने को मिलेगा वन हैंडेड मोड, इसको ऑन करा के आप इस फोन को बहुत आसानी से वन हैंडेड मोड के लिए यूज कर सकते हो। इसके लिए आपको दो बार बीच वाला बटन प्रेस करना होगा तो आपका फोन वन हैंडेड मोड पे आ जाएगा। फोन को आप वन हैंडेड मोड पे लाना चाहते हो तो इस तरह से क्लिक कर दीजिए, आपका फोन वन हैंड मोड पे आ जाएगा। इसके अलावा यहाँ से इस तरह से इसको क्लिक करा के इस हाथ से यूज कर सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड, और इसके अलावा अगर राइट हैंड साइड को सेट करना चाहते हो तो यहाँ क्लिक करके इसको भी कर सकते हो। फुल स्क्रीन एरिया में करने के लिए आप ब्लैंक एरिया पर क्लिक कर दीजिए, आपका फोन फुल स्क्रीन पे चला जाएगा। अगर आपके इस फोन में जेस्चर यूज है, आप जेस्चर का यूज कर रहे हैं, बटन नहीं है, तो यहाँ पे वो भी ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ से क्लिक करके उसको भी जान सकते हो किस तरह से आप उसका यूज कर सकते हैं। तो बटन से करना है या फिर जेस्चर से करना है, यहाँ से आके आप उसको सेलेक्ट कर, कर लीजिए, जिसके बाद वन हैंडेड मोड का आप बहुत आसानी से यूज कर पाएंगे। इस फोन के जो आपके कंट्रोल पैनल में आपको जो कलर देखने को मिल रहा है, इनका कलर चेंज कर सकते हो, और आपकी setting है यहाँ पे आपको कलर्स वगैरह देख रहे हैं, ये आप थीम्स के जरिए भी चेंज कर सकते हो। तो चलिए आपको बताएंगे इनका कलर चेंज करना है तो उसको कैसे चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको स्क्रीन पर टू फिंगर से पिन चेंज करना है, यहाँ देखने को मिलेगा वॉलपेपर एंड स्टाइल। यहाँ आपको देखने को मिल जाता है कलर प्लेट। इस पर क्लिक करके आप अलग अलग तरीके से अलग अलग तरीके का यहाँ पे वॉलपेपर में जो भी कलर्स रहेंगे उनका यूज कर सकते हो। इसके लिए आप इस फीचर को ऑन कीजिए। अब आप देखोगे कुछ इस तरह से आपके जो कलर है वो चेंज हो जाएंगे। यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। अब आप देखोगे यहाँ पे आपके जो कलर है वो बदल चुके होंगे। तो इस तरह से आप यहाँ पे कलर को चेंज कर सकते हो। इसके अलावा अपने हिसाब से भी आप कलर को लगा सकते हो। अब जैसे कि देखते हैं कलर चेंज हो चुका है। इसके अलावा जब इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर बेसिक कलर आपको देखने को मिल जाए, इनमें से कोई भी कलर आपको पसंद आ रहा है तो उसको सर्च कर सकते हैं। इस तरह से भी ये ऑप्शन मिल जाएंगे। तो जो भी कलर रहेंगे आपके वॉलपेपर के अंदर वो सभी अवेलेबल हो जाते हैं, उनमें से आप डायरेक्टली इनको यूज कर सकते हो। इसके अलावा आपको अप्लाई पैलेट के टू ऐप्स का आइकन देखने को मिलेगा, इसको ऑन कर देंगे तो कलर का जो आइकन है यहाँ पे आप देख पाएंगे। इसके बाद जो आपके फोल्डर रहेंगे उसका भी आइकन चेंज हो जाएगा, मतलब कलर देख सकते हो उनमें भर जाता है इस तरह से। तो वन you आई 5.0 के अंदर तो ये काफी ज्यादा एडवांस फीचर आपको इस फोन में मिल जाते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको एड्स लाइट का बहुत अच्छा फीचर देखने को मिल जाता है। जब भी आपकी कोई भी नोटिफिकेशन आती है तो आपकी स्क्रीन पर एक इफेक्ट शो होगा, उसको लगाने के लिए आपको फोन की setting में जाना है, स्क्रॉल डाउन करने पे नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, यहाँ क्लिक कीजिए। यहाँ देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन पॉपअप स्टाइल, इस पर क्लिक कीजिए। आपको देखने को मिल जाता है एड्स स्टाइल, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको बहुत सारी स्टाइल देखने को मिलेंगी जिनका इफेक्ट्स अपने नोटिफिकेशन की मदद पे आप लगा सकते हो। मतलब जब भी आपकी नोटिफिकेशन आएगी तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे इफेक्ट्स हो रहे हैं वो शो हो जाएगा नोटिफिकेशन के साथ। तो जो भी आपको यहाँ पे स्टाइल अच्छा लगता है नोटिफिकेशन का तो यहाँ पे आने का उसको सेलेक्ट कर लीजिए। इसके अलावा इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हो, जिसके आपको कलर पर क्लिक करना होगा या कलर के लिए सेलेक्ट करना होगा, किस कलर का आप लगाना चाहते हो यहाँ पे इफेक्ट, उसको सेलेक्ट कीजिए। तो अब आप देख पाओ कुछ इस तरह से आपका इफेक्ट यहाँ पे शो होगा जब भी कोई भी नोटिफिकेशन आती है। इसके बाद एडवांस पर क्लिक करके आप इसकी जो भी टेम्परेचर है उसको हाई कर सकते हो, लो कर सकते हो। इसके अलावा जो आपका कितने देर चलना चाहिए उसका टाइमर बदल सकते हो। ये काफ़ी यूजफुल फीचर रहेंगे, इनको आप यहाँ से आके यूज कर सकते हो। इसके अलावा वापस जाइए, यहाँ से वापस जाने के बाद आपको देखने को मिल जाता है एडवांस setting, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपकी जो नोटिफिकेशन आइकन रहता है वहां पे आप क्या सब कराना चाहते हो, नंबरिंग या फिर ऑल नोटिफिकेशन, ये सब फीचर है। आप जैसे कि नंबरिंग के लिए सेलेक्ट कर देंगे तो यहाँ देख सकते हो दो यहाँ पे नंबर शो हो चुके हैं, मतलब दो नोटिफिकेशन अवेलेबल है। तो इसको भी आप यहाँ आके सेट कर सकते हो। अगर बैटरी परसेंटेज शो नहीं है तो यहाँ से ऑन करके आप इसको भी लगा पाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको ऐप्स हाइड का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। अगर एप्लीकेशन हाइड करना चाहते हो तो स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन कीजिए, setting में चले जाइए, यहाँ देखने को मिलेगा हाइड ऐप्स का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। किस ऐप्स को हाइड करना चाहते हो उसको सेलेक्ट कर लीजिए कुछ इस तरह से और डन कर दीजिए, तो वो एप्लीकेशन आपका हाइड हो जाएगा। इसको एक्सेस करना चाहते हो तो इनको अनहाइड करने के बाद बाद में आप एक्सेस भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये कुछ आपको एडवांस फीचर इस फोन के अंदर अवेलेबल मिल जाते हैं जिनका यूज कर सकते हो बहुत आसानी से। अगर आप इसी टाइप की और वीडियो चाहते हो तो इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि नए नए अपडेट में ऐसे फीचर आपको मिलते रहते हैं और उनके बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि यहाँ पे सारी अपडेट्स की आपको खबर मिलती रहेंगी इस फोन से रिलेटेड। तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.